बहुत सारे स्टूडेंट bsc me admission लेना चाहते हैं, मगर उनको ये नहीं मालूम होता कि गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज में Admission लेने के लिए किस किस Document की ज़रूरत पड़ती है। जब आपका वेरिफिकेशन होता है Document का, तो वहाँ पे आपको कितने ओरिजिनल ले जाने पड़ते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो उनकी फ़ोटोकॉपी ले जानी पड़ती है। तो आज की इस वीडियो पे आप लोगों को ये सारी जानकारी मिल जाएगी कि यदि आप bsc me admission लेना चाहते हो, नया Admission ले रहे हैं, तो आपको किस किस डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। पिछले साल क्या हुआ था, बहुत सारे स्टूडेंट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम पे उनका कॉलेज में नहीं मिला था, कॉलेज Admission लेने से वंचित हो गए थे, यानी Admission उनको नहीं मिला था। तो ऐसा ना हो आपके साथ, इसलिए मैंने सोचा कि आपके लिए भी एक वीडियो ज़रूर बनाना चाहिए। तो सबसे पहले आपसे मैं एक बात और कहूँगा कि आप लोग हमारे चैनल से नए जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरह के नए नए इन्फॉर्मेशन आपको एजुकेशन से रिलेटेड देता रहता हूँ। सबसे पहले आपको क्या ज़रूरत पड़ती है, टेंथ की मार्कशीट। यदि आप लोग टेंथ पास कर लिए हो, ट्वेल्थ पास कर लिए हो, तो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट बहुत अनिवार्य है, वो भी आपको ओरिजिनल लेके जानी है। फिर इसके बाद आपको आय प्रमाण पत्र की ज़रूरत पड़ती है, यानी इनकम सर्टिफिकेट। फिर इसके बाद जाति प्रमाण पत्र आपको ले जाना है, यानी आप S T S C E W S के हो तो आपको जाति प्रमाण पत्र की ज़रूरत पड़ती है। फिर आपका Document, जो नेक्स्ट Document है वो है निवास प्रमाण पत्र। निवास प्रमाण पत्र यानी डोमेसाइल जिसको बोलते हो, आप कहाँ के निवासी हो, आपको इस भी ज़रूरत पड़ती है, यानी निवास प्रमाण पत्र भी बनवाना है। फिर उसके बाद आपका जो वेरिफिकेशन होता है तो उस टाइम पे मेडिकल सर्टिफिकेट लगती है। मेडिकल सर्टिफिकेट आप अपने कोई भी नियरेस्ट, हॉस्पिटल से मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। क्या होता है कि आप फिट होना चाहिए, किसी भी प्रकार के अस्वस्थ नहीं है, तो एक नॉर्मल मेडिकल सर्टिफिकेट लगता है। फिर इसके बाद चरित्र प्रमाण पत्र लगता है, आपका चरित्र कैसा था ट्वेल्थ में, आपका चरित्र जो होता है ट्वेल्थ कॉलेज स्कूलों में मिल जाएगा। फिर इसके बाद यदि आप किसी भी प्रकार के गैप थे, यानी ट्वेल्थ कर लिए थे, ट्वेल्थ के बाद एक सौ एक दो साल कोई कोर्स नहीं किए, फिर आप पढ़ना चाहते हो तो आपको एक गैप सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी आपको गैप सर्टिफिकेट बनवाना है। फिर उसके बाद जहाँ से आप लास्ट पढ़ाई किए थे, यानी ट्वेल्थ जहाँ से आप किए थे वहाँ से आपको एक टीसी मिलेगी, आप वहाँ से एक टीसी बनवा लेना, टीसी की भी ज़रूरत पड़ती है। फिर इसके बाद माइग्रेशन, जहाँ से आप ट्वेल्थ कंप्लीट किए थे वहाँ के स्कूलों से आपको एक माइग्रेशन मिलता है, आपको माइग्रेशन भी ले आना पड़ेगा। फिर इसके बाद कम से कम आपके पास छः पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए, वही फ़ोटो होनी चाहिए जो आप एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए फॉर्म भरे थे, तो वही फ़ोटो आपके पास छः कम से कम फ़ोटो होनी अनिवार्य है।
फिर इसके बाद आपके पास जो एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए थे या फॉर्म भरे थे तो उसके एक रजिस्ट्रेशन का प्रिंट आउट होगा। फिर जो आपको कॉलेज अलॉट हुई होगी, कॉलेज अलॉट होने की जो बाद यानी जो रिजल्ट होता है, रिजल्ट मिला होगा। यदि आप टेस्ट दिए थे, टेस्ट में आपको एडमिट कार्ड मिला था, वो आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है। फिर इसके बाद जो आपको कॉलेज अलॉट हुई थी यानी जिसको बोलते हो काउंसलिंग की रसीद, काउंसलिंग की रसीद जो आपको मिलती है वो रसीद भी आपको ले जानी पड़ेगी कॉलेज में। फिर एक आधार कार्ड ले जाना है, कॉलेज को अलॉटमेंट लेटर मिलेगा कॉलेज से, यानी किस कॉलेज में आपका एडमिशन हो रहा है अलॉटमेंट लेटर होता है, वो अलॉटमेंट लेटर भी आपको साथ में ले जाना है। आधार कार्ड आपको ओरिजिनल ले जाना है और इसके अलावा आपके पास सभी डॉक्यूमेंट के फ़ोटो कॉपी तीन सेट होना अनिवार्य है, तभी आपका वहाँ पे जमा होगा। क्योंकि जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैं बताया हूँ, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं। इनके सभी के आपके पास फ़ोटो कॉपी होने चाहिए। तो ये है bsc में नया Admission लेने के लिए Document. यदि आपको और इसके अलावा कुछ भी डाउट लगता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, मैं कमेंट बॉक्स के माध्यम से आपको रिप्लाई करूंगा। आप लोग चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।